नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, आज हम देखने वाले हैं अरहर के बीज की मात्रा एवं कौन सा बीज लगाना चाहिए और लगाने से पहले कौन सा उपचार उसमें करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो को सभी किसान भाइयों के साथ साझा करें, वीडियो को लाइक करें और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे रखें, क्योंकि जब भी मैं चैनल पे न्यू वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो सबसे पहले हम देखते हैं बीज की मात्रा और बीज उपचार। इसमें जल्दी पकने वाली जाति जो होती है उसका तकरीबन 20 से 25 किलोग्राम एवं मध्यम पकने वाली जातियों का 1520 किलोग्राम प्रति हेक्टर बीज में बोना चाहिए। और चौपली पद्धति से बोने पर तीन या चार किलो बीज की मात्रा प्रति हेक्टेयर लगती है। और बोने के पूर्व फफूंदनाशक का जो दवा होता है वो दो ग्राम थायरम, एक ग्राम कार्बोनिज्म या विटावेक्स दो ग्राम और पाँच ग्राम टाइकोडर्मा प्रति किलो बीज के हिसाब से उपचारित करें। और उपचारित बीज को ही राइजोबियम कल्चर टेन ग्राम प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से उपचारित करके लगवाए। सो, आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो सभी किसान भाइयों के साथ इस वीडियो को साझा करें। So thanks thanks for watching this video.